राजस्थान में नोकरी कर्षान भाईया ने घणा घणा राम राम भाईया आज जो टॉपिक आप पढ़ा सा राजस्थान आपने इस यूटूब चेनल पर वो है राजस्थान की लोग गयन से लिया काल की जो कलास में आपने पढ़ा वो पढ़ा राजस्थान की लोग गीत जिसमें कैसरिया बालम, मौरिया, कुर्जा, सुंगलिया, हिचकी, कामन, सीठने, पाउना ये सब लोग गीता काल की कलास में आप पढ़ा आज की कलास में आपने पढ़ा हां राजस्थान की लोग गाइन सेलिया जिसमें मांड गाइन सेली और मांगलियार, लंगा और ताल बंदी जो गाइन के सेलिया हैं इनके बारे में पुरी डिटेल से आज की इस कलास में आप पढ़ेंगे राजस्थान जिके की regular class होती है नेमित रूप से class हो रही है आप channel को subscribe करो और regular जो class होती है ये आप आप से attain करें और गंटी के निसान पर click कर दें जिसे जो regular class होती है उसका study material आपको समय पर मिल पाई उसके साथ में आज की class में आप पढ़ेंगे राजस्थान के संगीत गराने राजस्थान में अगर देखा जाए तो संगीत का मामला में राजस्थान पूरे भारत में ही नहीं विश्वे में अपनी पहचान बनाये हुआ है क्योंकि राजस्थान के ऐसे से कलाकार हैं जिनके विज़े से राजस्थान को पूरे भारत और विश्वे में मान सम्मान मिला है और बहुत सारे अवार्ड भी मिलें बहुत सारे ऐसे कलाकार हैं जैसे गुलाबो बाई है बहुत ऐसे कलाकार हैं जिन्नों ने अपनी कला का पर्दसन विश्वे लेवल पर किया है और बहुत सारे अवार्ड भी लिये हैं अगर एक्जाम प्रिक्सियां की दृस्टी से अगर देखा जा तो यो टॉपिक बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि आँ टॉपिक से क्योशन बहुत सी बार पुछा जाता है राजस्तान की लोग गायन से लियां मांड से लिए प्राचीन समय में यानि की पहले के समय में जसलमेर छेतर को मांड कहा जाता था जसलमेर छेतर को क्या कहते थे मांड कहते थे यहां विक्सित लोग गायन से लिए मांड गाय की कहलाती है जो कालांत्र में संपूरवन राजस्तान में लौग प्रिये हो गई, परसीध हो गई मतलब जशल मेर को जो छेतर्त हो ना उन के कह अगर था? मांढ कह अगर था तो उत जो लोग गित गहे करता वहाँ जो लोग गित गाये जाते थे उस वजय से क्या हो गया? कि मांड गायन लोग से लिए एक परसीद हो गई राजस्तान की और परमुख अगर मांड गाय के यहां देखां तो अल्ला जिला बाई, गवरी बाई, गवरी बाई पाली की निवासी हैं जैमिला बानो जोदपूर, बन्नो वईगम जैपूर और मांगी बाई जो की उदेपूर निवासी हैं यह परसीद मांड गाय की मैलाएं हैं राजस्तान की मांगलियार, जैसल मेर बाड मेर छेतर में मांगलियार जाती द्वारा विक्सित लोग गायन सेली जो है वो कौन से कैलाती है, मांगलियार, और इनके जो परमुख वाग यंतर हैं, जिनके साइता से मांगलियार, जो लोग गायन सेली है, वो गाया जाता है, वो हैं कामयचा सांकर खा, मांगलियार और खरताल, सदीक खा, मांगलियार खड़ताल का जादुगर के हैं सदीक खां मांगलियार ने खड़ताल का जादुगर क्यान के हैं सदीक खां मांगलियार ने भाई खड़ताल का जादुगर पुकारे हैं सदीक खां मांगलियार राजस्थान लोग कला अनुसंदान परिशद जो कि जैपूर में इस्थित है कि अधेक्स भी रह चुके हैं राजस्थान लोग का लानू संदान प्रिशित कहा है जैपूर में है और लंगा लंगा जो लोग गायन से लिए है ये जैसल मेर बाड मेर छेतर में लंगा जाती द्वारा विक्सित लोग गायन से लिए मतलब मारवार छेतर जसल मेर और बार्ड मेर मेर में लंगा जाती के जो लोग रहना उनके द्वारा जो लोग गीत गाये जाएं लोग गायन करया जाएं तो उनके के हैं लंगा क्योंकि वो लंगा जाती के व्यक्तिव द्वारा वो गाया जाता है इसलिए इसका नाम क्या पड़ा लंगा लोग गायन से ली इनका जो परमुख वाग यंतर हैं वो हैं काम्यचा और सारंगी और इनका जो मुखे गीत हैं वो हैं निम्बुडा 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 मारा निम्बुडा प्यारा लागर है लिम्बुडा इनका परमुग गीत है तालबंदी तालबंदी जो है ये लोग गायन से लिए बरत छेतर के सादू सन्यासियों द्वारा विक्सित लोग गायन से लिए जो राजस्थान के भरतपूर करोली अ आदी छेत्रा में लोग पिरिये है, रटो मत, बिल्कुल रटो मत, रटन है की जरूत को नहीं, जब रेगुलर कलास हो रही है, इंपोर्टेंट केशन पढ़ाये जाए हैं, इतनों अच्छो टॉपिक चाल रहे हैं, तो रटन की जरूत कहा है बाया, रटो मत, बरत छेत्र के स आदी छेत्रा में ये गाई गई, और इनमें वाग यंतर कुन से काम में लिया जाता है, अब देखो, हम देखांगा रजस्तान के संगीत गराने कौन-कौन से हैं, जिनके वज़े से जो राजस्तान है, इसकी पैचान भारती नहीं पूरविश्व में हुई, तो अगर देखा जा, तो जेपूर जो गरानो है, राजस्तान को, लोग संगीत को, वो है ख्याल गयन सेली के लिए परसीदे, और आँको जो संस्तापक थो, वो थो मनरंग, मनरंग जो है, वो आँ मौमद अली खा, कोठी वाला जो है, यहांका कलाकार था जेपूर गराना का, देखो एग बार दुबारा देख लो, जेपूर जो गरानो है ना, संगीत को, आँको संस्तापक कोण है, मनरंग, और दूसरा कलाकार कोण है, यहांका, मौमद अली खा, कोठी वाला, और पटिय पटियाला गरणा जेपुर गराने की एक साखा जो है वो कौन क्या कहलाई पटियाला गरणा और इसके संस्दापक अली बक्स फतेई अली वो रहें ने आलिया फतू भी का आ जता है जो टौक के नभाव ने इनको उपादी दी थी जर्नल करनल की और गुलाम अली अतरोली जे नग्रे नजीर खां किराना बंदे अलिखां भेम सें जोसी रोसन आरा भेगं गंगु भाई हैंगल और उस्ताद रेजन अलि ये जो मुख़े गराना है राजластान का ये गराना है डागर जो गरानो आ राजस्तान को आंका संस्तापक था बैराम खान डागर और राम सिंग दित्ते के दरबारी था ये और बिनकार जो गरानों है आंका संस्तापक था रजब अली खान बिकनार अल्ला दिया खान जो गरानों है आंको संस्तापक है अल्ला दिलिया खान और इनका जो कलाकार हैं वो हैं किसोरी अल अब देखो बात करां राजस्तान भारत के शास्त्री नर्त की तो भारत का जो शास्त्री नर्त्य है वो भी विश्वे में अपनी पहचान बनाई हुए और इससे समधित क्युष्षन भी एगजामें पुछो जाए बार-बार-बार रिपीट हुए है क्युष्षन तो आग़ भी रिपिट हो है, इसलिए अपाँ आज ही आने किलियर कर लें, आज ही याद कर लें भरत ना्टे, जो राजे, जो सास्तिरी नरते है यो तमील लाड़ो में करे हो जाए कहां किया जाता है भरत नाटे, तमील लाड़ो में सचित्रा, एसम, कथक, जैपूर और लखनव का ये परमुक सास्तिरी ये लोक नरते हैं अब देखो एक बात आवा है कि राजस्थान के लोग गित्थों की विशेश ताके है क्योंकि राजस्थान में जो लोग गित्थ हैं ये अपनी विशेश ताके कारणी तो जाना जाएं बाया और तो लोग गित्थों गणाई गाली हैं टेप डेक में भी गाली हैं अर याना वाला भी लोग गित्थ गाली हैं लेकिन राजस्थान के लोग गितों के विशेष्था क्या है क्यों पैचान है राजस्थान के लोग गुतों की क्यों भारत ही नहीं विश्वे में लोग गित गाये जाते हैं राजस्थान के पिछे कारण के है कि राजस्थान के लोग गितों में पेड़ पोदों को संबोधि तो वो अपना आप फिर सबने बावें सबने अच्छा लागे। हमारे लोग गितु में पसु पक्सियों को पारिवारिक सद से माना जाता है जैसे कागा, कुर्जा, सुमटियों और राजस्थान के लोग गितु से हमारी सामाजिक मानिताओं का पता चलता है। लोग गितु से हमारी संस्कर्टी एक पिड़ी से दूसरी पिड़ी में स्तानतरित होती है और हमारे लोग गितु में स्रंगार रस्का वुरलन होता है। लेकिन इनमें असलीलता नहीं है। और राजस्थान के लोग गितों के एक विशस्था याबी है कि इसमें विविन जात्ति जनजातियों के लिए रोजगार के सादन बने। पतो चाला है जैसे उने बढ़ावों मिले है और राजस्थान की पहचान देश ही नहीं पुरा विश्वय में हुई है तो यो थो आज को टोपिक राजस्थान की परमुख लौक से लियां और इसमें आपने पढ़े हो कि राजस्थान के जो संकीत गराना है वह मांडगाई की मांगलियार और तालबंदी और राजस्थान के जो संकीत गराने है आँ से रिलेटेड क्विशन एक्जाम में एक बार जरूर आवेगो कोई भी एक्जाम के आप त्यारी कर रहा हो तो यहो टोपिक आप जरूर पढ़ना इसको भूलना मत और चेनल ने सबस्राइब नहीं क जगे जगे पे आप आपके शीजा